तो एलो फ्रेंट कैसे हैं आप दोस्तों आज मैं आपको बतारे वालों वाटसप का एक नया अपडेट और फीचर लॉंच किया गया है उसके बारे मतारे वालों दोस्तों आपको पता होगा भी कुछ टाइम से वहले वाटसप के साथ कुछ इशू चल रहे थे प्राइवसी क इसका स्क्रिंशोट मैं आपको यहां लगा दूँगा आप चाहिए तो देख सकते हैं किया लिका हुआ है आप अपने लैप्टॉप या अपने कहीं भी सिस्टम पे वाटसप वाटसप डाट कॉम खोल के अपने वाटसप को वहाँ पर इजीली चला सकते थे आप उसके अंदर एक कोई भी अगर आपका वाटसप यूज़ करता था कोई भी उसको क्यूर को स्कैन करके कोई भी कहीं भी इसको खोल सकता था बट अब उसमें एक नहीं सिक्यूर्टी लेयर एड कर दी गई है अब अगर आप एंड्रोइड यूज़र है तो आपके फिंगर पेंट लगेगा उसके बाद आप वहाँ पर क्यूर कोई स्कैन करके वहाँ पर आपका वाटसप एक्सिस हो पाएगा मतलब सिक्यूर्टी ल नाम रखा है लिंक का डिवाइज अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक नया उप्शन मिलने वाला एक नया पूरा लेयाउट मिलने वाला है अब लिंक डिवाइस वहाँ पर लिखने आएगा आपको मिलेगा लिंक का डिवाइस तो उस उसके बाद आप से क्यूर और उसके बाद आपका वहाँ पर वाटसाथ एक्सिस हो जाएगा और साथ-साथ उन्होंने ट्यूटर पर ट्यूट करने पर बाद क्या लिखा गया है कि हम आपकी ना फेस आईडी ना आपकी फिंगर आईडी को हम अपने पास capture रखेंगे सिर्फ आपके पास रही उन्होंने यह ट्यूटर पर साथ-साथ मैंशन करा है उसी के नीचे आपको दिख रहा हुआ यहां साथ-साथ लिखा है वाटसाथ नोट सी यूर फेस और फिंगर प्रेंट डेटा हम आपके डेटा को नहीं यूज करेंगे फिंगर प्रेंट और जो कि आपका फेस आईडी का तो यह ने लिखा है दोस्तो आगे मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आपको यह ऑप्शन मिलेगा और कैसे उसका यूज करते तो वीडियो को स्किम मत करेंगे दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए तो यह आप समझ पाएंगे तो चलते हैं दोस्तों आगे मेरे नाम सभी हो और आपको स्वाल आते हैं मेरे चैनल ऐसे टैक में दोस्तों जैसा की उने मता है आपको नए फीशर के लिए आपको सबसे वहले अपने वाटसप को अपडेट करना हूँ यहाँ पर जाएंगे आप 3 dots में यहाँ वाटसप वेब में जाएंगे तो आपको देखेंगे आप पूरा नया option मिल रहा है जाएगा और उपर आपको दिख रहा हूँ वेब डॉट्ट सप्का अप्षेन करना है इससे क्या वा जो जो भी आपका कोई परसन या कोई भी लोग आपका मुवाइल लेकर कहीं भी स्कैन कर लेते थे आपको पता भी नहीं चलता था तो आप जब तक आप अफर्टिकेट न प्राइबसी में वह सब से नीचे आपको मिल रहा है फिंगर्प्रिंट अनलोग का आपको पहले इसको एनेबल करना हो एनेबल करने से क्या होगा आपके जो फिंगर्प्रिंट की पर्मिशन है उसके बाद चलिए आएगी तो वहाँ पर वर्क करने लग जाएगी जैसे मेरे पास यहां पहले सी में चलाता था इसलिए मेरी फिंगर्प्रिंट उसके पर एक्सिस थी इसलिए वह चल रहा है तो आप देखेंगे आप चालू करने के बाद फिर वहाँ पर जाएंगे यहां वाट्शा वैब पर जाएंगे यहां लिंक का डिवाइस करेंगे तो आप से दो बार मांगेगा एक बार पहले फिर दूसरी बार फिर मांगेगा तो ही यहां पर कैमरा ओन होगा जो कि बहुत यह अच्छा फीचर है तो बहुत यह अच्छा फीचर है यह पहले आना चाहिए था बट अब यह आ गया है तो अच्छा फीचर है कि लोग ने इसका बहुत नीस्यill भी करा है यह अच्या फीचर दोस्तों आप कमेंट करकले जबिल बता है कि आपको यह फीचर कैसा लागा तो धेंक्यू दूस्तों मुझे उमीद है अपके तो पसंद तो धि वीडियो पसने जो तो प्लीस लाइक शेर और कमेंट ज़रू करें और अभी तख आपने मेरे शेलों सब्क्राइब नहीं किये सब्क्राइब करना ना भूले और मुझे इसका लिंक आपको डिशन पर मिल जाएगा तो थेंकी दोस्तों